Hello friends, welcome to my channel, कैसे हैं आप सब भी लोग and friends, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी fruit खाने का सही तरीका, fruits के बारे में हम सब को पता है कि कितना beneficial होता है, full of nutrients होता है, लेकिन fruits खाते हुए भी उसके जो असली फाहिदे हैं, वो हमको नहीं मिल पाते हैं, क्यों? क्योंकि उसको खाते हैं, वक्त कुछ चीजों का हम ध्यान नहीं रखते हैं, तो fruit खाने का सही तरीका क्या है, सबसे पहला तो देखिए, आप कोई भी fruit खा सकते हैं, वैसे तो लेकिन सबसे best होता है, आप seasonal fruit खाएगे, ठीक है, number one seasonal fruit खाना है, second आपको fruit अकेले खाना है, fruit को combination नहीं खाना, कि आपने apple भी ले ले, banana भी ले, grapes भी ले ले, उनको mix करके खा रहे हैं, नहीं, तो उसके जो फाइदे हैं, benefits हैं, वो कही नखी interact होते हैं, नहीं मिल पाते हैं, तो आपको एक fruit, जैसे अगर आप apple खा रहे हैं, तो एक आप apple ही खाई, ठीक है, एक fruit खाना है, और इस fruit को आप खाने के साथ combined मत कीजिए, आप इसको अकेले खा सकते हैं, जैसे कि आपने सुभा में खा लिया, या फिर आपने दुपहर में आपको कुछ खाने कमेंड कर रहा है, तो आप दुपहर में सिप fruit खाई, उसको खाने के साथ में mix मत कीजिए, तो आप इस तरह से उसको फायदा नहीं होता, जूस जैसे बना लेते हैं, तो उसके जो फायदे आपको और मिलने वाले होते हैं, वो कहीं न कहीं कम हो जाते हैं, तो बैस तो यह होगा कि fruit को आपको पूरा consume करना चाहिए, जूस निकालके नहीं लेना चाहिए, नेक्स हो जाता है कि जब भी आप fruits खाते हैं, तो आपको fog का use नहीं करना चाहिए, आपको अपने हाथों से खाना चाहिए, हाथों से क्यों खाना चाहिए, आप माइंड मेर होगा, क्योंकि जो हमारी fingertips होती हैं, इनमें nerve endings होती हैं, तो nerve endings जब आप finger tips से, जब आप अपने fingers से अपने fruit के piece को उठाते हैं, तो कहिनक ही stimulate होत करना चाहिए, तो यही सब चीजे हैं, जो आपको food को खाते हैं, समय ध्यान में रखनी चाहिए, I think आपके लिए वीडियो हेलफुल रहा होगा, आपने कुछ सीखा होगा हमारी वीडियो से, अगर वीडियो पसंद आता है, तो लाइक कर दीजे, चैनल को सब्सक्राइब कर रली जो और ऐसी हैल्फ वीडियो लेने के लिए, तो हम फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, बाइ बाइ